बीमा योजनाओं में सुधार के लिए अब आपको और लंबा इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि सरकार बीमा कानून संशोधन बिल 2022 को आगामी बजट सत्र में लाने की योजना टाल सकती है। इस बिल के ना आने से कम्पोजिट लाइसेंस प्रावधान भी अटक जाएगा। इंश्योरेंस से जुड़ी दूसरी खबर यह है कि इस साल बीमा के लिए आपको ज़्यादा पैसे भी चुकाने पड़ेंगे। क्यों चुकाने पड़ेंगे? क्योंकि वैश्विक चुनौतियों के बीच री इंश्योरेंस कंपनियों ने इंश्योरेंस कंपनियों के लिए प्रीमियम राशि बढ़ा दी है। बीमा कंपनियाँ अपना जोखिम सीमित करने के लिए री इंश्योरेंस कराती हैं, री इंश्योरेंस कंपनियों से इंश्योरेंस लेती हैं, एक तरह से आप ये समझ लीजिए। सर, पहला सवाल, बीमा बिल क्यों टल रहा है?
बीमा बिल में जो सबसे महत्वपूर्ण सुधार था, जो सबसे बड़ा बदलाव होने वाला था, उस पर इंश्योरेंस कंपनियों ने विरोध कर दिया है। सबसे बड़ा सुधार ये था कि इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने सरकार से कहा था, जो बीमा क्षेत्र का नियामक है, उसने सरकार से कहा था कि एक नया बीमा कानून पेश करे जिसमें कंपनियों को कंपोजिट लाइसेंस की छूट दी जाए, यानी हेल्थ इंश्योरेंस देने वाली कंपनी चाहे तो लाइफ इंश्योरेंस भी दे सकती है, जनरल इंश्योरेंस देने वाली कंपनी हेल्थ और लाइफ इंश्योरेंस भी दे सकती है। जनरल इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ने इस ग्रुपिंग का विरोध किया है, नॉन लाइफ और लाइफ, जो कि बीमा की भाषा के शब्द हैं, जीवन बीमा और गैर जीवन बीमा लाइसेंसों के का विरोध किया। कुछ और कंपनियों ने भी इस पर सवाल उठाए, खास तौर पर जनरल इंश्योरेंस कंपनियों की तरफ से काफ़ी आपत्तियां इस पर आई हैं और इसलिए ये बड़ा सुधार शायद कानून के तौर पर बजट सत्र में संसद का मुंह नहीं देखेगा, इस बात की संभावना दिखाई दे रही। सरकार की तरफ से संकेत दिए गए हैं कि वे उद्योग से बात करेंगे और उसके बाद फिर इस विधेयक को लाने की कोशिश करेंगे। तो अगर बजट सत्र में ये बीमा सुधार का बड़ा विधेयक नहीं आता तो हमें फिर मानसून सत्र का इंतजार करना पड़ेगा, तब तक ये विधेयक नहीं आएगा।
इंतजार। सर, बीमा की लागत कितनी बढ़ सकती है, जो दूसरी बड़ी खबर है?
ये प्रक्रिया पिछले दो साल से चल रही है। भारत के भारत की बीमा कंपनियों के लिए अब जो सबसे बड़ी चुनौती अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ब्याज दर बढ़ने के साथ हुई है, वो उनके री इंश्योरेंस की, की लागत बढ़ना है। री इंश्योरेंस का मतलब है कि वो जो बीमा आपको देती हैं उसके घाटों को रिकवर करने के लिए, उनके नुकसानों को कवर करने के लिए वो एक और बीमा पीछे लेती हैं और उस बीमा को री इंश्योरेंस कहा जाता है। पूरी दुनिया में री इंश्योरेंस की दरें बढ़ी हैं। बीमा कंपनियों को मिलने वाला जो बीमा है, यानी बीमा कंपनियां जिस बीमा को खरीदती हैं उसकी कीमत बढ़ी है और इसलिए भारत सहित दुनिया के सारे देशों में इंश्योरेंस की कॉस्ट में बढ़ोतरी हुई है।
बढ़ोतरी
अब एक नया और दौर, चूंकि ब्याज दरें लगातार पूरे साल से भारत से पूरी दुनिया में बढ़ रही हैं, तो बीमा की री इंश्योरेंस की लागत बढ़ने का एक और नया दौर शुरू होने वाला है और इस दौर का असर हमें भारत में री इंश्योरेंस कॉस्ट में 10 से 15 फीसदी की बढ़ोतरी के तौर पर दिखाई देगा। यानी एक बीमा कंपनी जो जो काम अपने बीमा के इंश्योरेंस के लिए सौ रुपये देकर करती थी, उसके लिए उसे एक सौ दस से एक सौ पंद्रह रुपये देने पड़ेंगे। तो आप तैयार हो जाइए कि अगले प्रीमियम में आपको बीमा की ज़्यादा फीस देनी पड़ेगी, क्योंकि जैसे ही री इंश्योरेंस की लागत बढ़ेगी बीमा पॉलिसी महंगी होगी और आपसे अगले प्रीमियम में या रिन्यूअल में या नई पॉलिसी लेते समय ज़्यादा पैसा वसूला जाएगा।
देना।
ध्यान रहे कि पिछले एक साल में भारत में बीमा की लागत वैसे भी काफ़ी बढ़ चुकी है, हेल्थ इंश्योरेंस में भी और जीवन बीमा में भी।